हेलो नमस्कार कैसे हैं आप सब स्वागत है आपका मेरी चैनल में तो आज हम बनाने वाले हैं साबुदाना की खीर जो की खाने में बहुत टेस्ट लगती है और बहुत जादा हेल्दी भी जटपड़ बनके त्यार हो जाती है आज कल नवरात वरत चल रहे हैं तो आप साबु कम से कम दो से तीन घंटे के लिए भी होने के लिए छोड़ दे तो यह बहुत अच्छे से फूल जाता है सौफ्ट हो जाता है अब गैस पर हमने आप एक पैन रख लिया है और दो कप हम यह पर डालेंगे दूद और दूद को चम्मत से चलाते वे थोड़ा सा हम गरम होने देंगे यह पहले से ही उबला हुआ दूद है अकर आप कच्छा दूद डाले तो उससे आप पहले उबाल ले और चम्मत से जरूर चलाए नहीं तो तली में लग जाता है उसके बाद देखे हम यहां पर साबुदाना डाल लेंगे और इसे भी हम चलाते रहेंगे गैस की फ पे भीगोना रग भी आए एक कफ हम यह पर डाल लेंगे पानी उसके बाद हाप बोल हमने यह पर गुड़ डाल ले और चोटे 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 पीस कर ले और गुड को भी आपको चम्मत से चलाते हुए लगाता पकाना है नहीं तो यह भी तली लग जाता है तो बस देखे पांच मिनट में ही गुड का पानी बनके तयार हो गया है आप चाहे तो अगर चीनी वाली बना रहे हैं तो चीनी को भी इसी तरीके से पानी में डाल के पका ले या वैसे ही बाद में आपको चीनी डालने होती है नहीं तो सागुदानी की खीर फट जाती है तो देखे सागु से भी जरूर चलाती रहे बीज बीज में देखिए साबुदानी खीर बहुत जल्दी गाड़ी हो जाती है तो आपको थोड़ा उसी हिसाफ से जादा डालना होता है और देखिए पक्ते-पक्ते कितना अच्छा कलर हो गया इसका यह बहुत जादा टेस्टी तो होता ही है साथ से जरूर लगातार चलाते रहेंगे जब तक हमें पकाना है जब तक यह पूरी तरीके से ट्रांस्पेरेंट ना हो जाए क्योंकि साबुदाने का पकना बहुत जरूर होता है यसे बहुत जल्दी यह बन के तियार हो जाता है तो यह देखिए धीरे धीरे यह पूरी तरीके तो बस देखिए दाने बिल्कुल ट्रांस्पेरेंट दिख रहे हैं, इसका मतलब कीर बन के बिल्कुल तयार होगी, गैस को बंद कर देते हैं, कीर को हलका सा ठंडा होने देंगे और गुड का पानी भी हलका ठंडा हो गया है, अब हम इसे कीर में मिक्स करेंगे, अगर आप प चीनी वाली बना रही है, तो आप चीनी की भी चाशनी बना के बाद में मिला सकती है, चीनी का पाउडर आप बाद में ऐसे डाल ले, गैस को बंद कर दे, गरम-गरम साबुदाने में आप चीनी का पाउडर डाल ले, नॉर्मल चीनी को ग्राइंटर जार में ग्राइन कर ले, क्योंकि साबुदानी के खीर फटने के बहुत ज्यादा चांस रहते हैं, तो आपक बिल्कुल ऑप्शनल है, जो भी आपको पसंद है, तो देखे जट-पट से हमारी बनने वाली खीर बनके बिल्कुल तयार होगी है, बच्चों के लिए बहुत जादा हेल्दी होती है, तो आप इसे जरूर बनाए, एनरजी बूस्टर खीर आप इसे कह सकते हैं, बहुत ही तो यह रही मेरी आज की रेसिपी, आपको कैसी लगया, आप मुझे जरूर बताईएगा, रेसिपी पसंद आई हो, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूले, मैं मिलूंगी आपको अगली है, कैसी नई रेसिपी के साथ, तब तक लिए ऑाई, टी के रिक रेसित हुआ